Hi guys, welcome back to my channel. तो दोस्तों, सर्दियों में किसका मन करता है मेहंदी लगाने का, घंटों हेयर पैक लगाने का? बट सर्दियों में ही होता है फेस्टिव सीज़न, शादियों में जाना होता है, कई सारे गेट टुगेदर होते हैं और फेस्टिवल्स तो होते ही हैं, और सफ़ेद बालों के साथ तो कोई भी जाना पसंद नहीं करेगा। इसलिए आज आपके साथ मैं बहुत ही ईजी सा एक हैक शेयर कर रही हूँ, जिसे बना के आप स्टोर करके रख भी सकते हैं। बिल्कुल नेचुरल और होममेड है, इंस्टेंटली आपके बालों को कलर दे देगा कहीं भी आपको अचानक जाना हो तो। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको लेने हैं दो मिट्टी के दिए। आप चाहें तो किसी बोल का भी यूज़ कर सकते हैं, कटोरी का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ मिट्टी के दिए ले रही हूँ क्योंकि कटोरियों के जलने का डर रहता है। दो मिट्टी के दिए ले लें, इसमें से एक मिट्टी में मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल, आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। यहाँ बेसिकली हम काजल बना रहे हैं गाइस, ये ट्रेडिशनल तरीका है काजल बनाने का, विदाउट एनी केमिकल। इसमें कोई भी केमिकल यूज़ नहीं होता है। हमारी दादी और नानी ऐसे ही काजल बनाती थी, शायद आपको पता होगा। इसमें मैं एक रुई की बत्ती को डिप करके और बस इसे दिया जलाऊंगी। जला लेंगे इसे। इसे सूरमा भी बोलते हैं, काजल भी बोलते हैं, और नॉर्मल जो मार्केट वाला काजल आता है वो आप यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो इतना अच्छा काम नहीं करता है और ना ही ब्लेंड होगा अच्छे से। देखिए, दिया जला लिया है मैंने और अब इसे दूसरे मिट्टी के दिए से इसे मैं कवर कर दूँगी। आप चाहें तो ऐसे हाथ से पकड़ के भी रख सकते हैं, बट जलने का डर रहता है तो थोड़ा सा इसको आप ढक के रख दें, मतलब पूरे दिए को कवर ना करें, हल्का सा ऐसे ढक के रख दें जिस तरह से मैंने रखा है। देखिए, कवर करेंगे तो दिया बुझ जाएगा और हमारा काजल नहीं बनेगा, इसलिए थोड़ा सा खुले रहने दें और इस तरह से ढकें। और आप देखेंगे कुछ ही सेकंड्स में हमारा काजल बन के तैयार हो जाएगा। बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। अगर आपको थोड़ा सा चाहिए तो बहुत ही जल्दी बन जाता है, और अगर आप ज़्यादा देर रखेंगे तो अच्छा सा काजल बन जाएगा जिसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। ये देखिए, हमारा काजल बिल्कुल तैयार है, बिना किसी केमिकल का, नेचुरल काजल। ये देखिए, बस इससे ही हमें अपने हेयर को कलर करना है, बट इसे यूज़ कैसे करना है पहले इसका कलर आपको मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल डार्क ब्लैक कलर है। इसे हम यूज़ करेंगे सीरम के साथ। एक कोई भी सीरम आप ले लीजिए, सबके घरों में सीरम होता ही है, हेयर सीरम हम यूज़ करते ही हैं। इसे हम सीरम में मिक्स करके लगाएंगे। आप चाहें तो ऑयल में मिक्स करके भी लगा सकते हैं, बट ऑयल में लगाएंगे तो वो हमारे बालों से बहुत जल्दी हट जाएगा। सीरम स्टिकी नहीं होता है, इसलिए हमारे बालों पे ये टिका रहेगा। ये देखिए, इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी रहेगी, थिक सी। इसे आप अप्लाई करेंगे और तुरंत ही कुछ सेकंड्स में ये ड्राई हो जाएगा और आराम से आप तीन से चार घंटे, दो से तीन घंटे इसे रख सकते हैं।
और इसे आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं गाइस, ये ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है। कुछ समय के लिए आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं, या तो आप चाहें सिर्फ काजल बना के स्टोर कर लें और बाद में जब लगाना हो तो सीरम लगा के फ्रेश इसे लगाएं आप। बहुत ही अच्छी और नेचुरल रेमेडी है, बहुत अच्छा टचअप करने का तरीका है जब हमारे पास समय नहीं हो। इस तरह से आप किसी भी ब्रश की हेल्प से इसे आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। मस्कारा ब्रश से ये बहुत अच्छे से लग जाता है। आप चाहें तो अपने फिंगर टिप्स से भी कर सकते हैं और दोबारा से इसे जितनी बार आपका मन चाहे दोबारा से लगा सकते हैं।
दोबारा से इसे आप रीअप्लाई कर सकते हैं कभी भी और कहीं भी। तो उम्मीद है गाइस आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस इजी हैक के लिए मुझे भर भर के लाइक चाहिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर चाहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। चलिए गाइस, मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.